दोस्तों स्वागत है आपका मेरे योट्यूब चैनल इंग्लिश पाब उपर और आज मैं फिर हाजेर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर और दोस्तों आज जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये एक मॉरल स्टोरी है बहुत ही इंट्रेस्टिंग स्टोरी ह कहानी है सुनकर आपको बहुत मज़ा आएगा उसके अलावा इस स्टोरी में आपको कुछ नई इंग्लिश के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे उनकी करेक्ट पिंडन सेशन के बारे में पता चलेगा और हमेशा की तरह जो इसका ग्रामर का पार्ट है उसे बिल्कुल डी कहानी का टाइटल है लॉइंस एंड दा जैकल दोस्तों जैकल का मतलब होता है सियार और मतलब शेर और यह प्लूरल नाउन है तो यहां पर एक से अधिक शेरों के बारे में बात और यह प्लूरल नाउन है लॉइंस मतलब कि शेर और सियार तो दोस्तों यह आज की इस कहान मिले, नया structure मिले, आप उसे note भी जरूर करें, और यदि कहानी अच्छी लगे तो आप इसे like भी जरूर करें, तो चलिए इसको शुरू करते हैं Once there lived a loin couple in the forest, क्या मतलब वह? दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है, ये past indefinite का affirmative वाक्य है, जहां वर्व की second form का प्रियोग किया जाता है live का मतलब होता है रहना, किसी इस्थान पर निवास करना, और ये second form में lived, तो क्या आर्थ हुआ? Once, एक बार, there lived a loin couple in the forest, दोस्तों couple का मतलब होता है जोड़ा, जिसे दमपत्ती भी कहा जाता है, उसे couple भी कहता है दमपत्ती जोड़ा, उसे couple कहा जाता है, इंगलिश में, और तो इस line का क्या रहत हुआ कि, एक बार once, there lived a loin couple in the forest, मतलब एक बार, एक जंगल में, एक शेरों का जोड़ा रहता था, one day, एक दिन, the loinis gave birth to two sweet cups, क्या रहत हुआ और दोस्तों, ये भी हमारा past indefinite का affirmative वाक्य है, जहां second form का प्रियोग किया गया है, give का मतलब होता देना, second form है gave one day, एक दिन the loinis gave birth, जो loinis, loinis का मतलब share नी, जो share नी थी, उसने जन दिया two sweet cups, मतलब दो प्यारे शावकों को उसने जन दिया, और दोस्तों, कब्स का मतलब होता है जो share के, बच्चे होते हैं शिशू शावक, उन्हें कब्स कहा जाता है तो दो उसने शावकों को जन दिया the loinis was very happy, जो share नी थी, वो बहुत ज़्यादा खुश थी whole day long, मतलब की पूरा दिन, she would play with the cubs, मतलब पूरा दिन वह अपने शिशू के साथ, अपने बच्चों के साथ वो खेलती, उन्हें शावकों के साथ वो खेलती, the cubs would always remain hungry, और यह जो cubs थे, मतलब जो यह शिशू शावक थे, वो हमेशा ही भूके और दोस्तों, remain एक वर्वे जिसका मतलब होता है, किसी भी अवस्था में बने रहना, तो आप इसे भी नोट कर सकते हैं the cubs would always remain hungry जो cubs थे, मतलब जो वो बच्चे थे शावक थे, वो हमेशा ही भूके रहते the more they ate the more they felt hungry मतलब जितना ज़्यादा वो खाते उतना ही ज़्यादा उन्हें भूक लगती one day एक दिन the loin left early in search of food और दोस्तों, ये भी हमारा pass indefinite का affirmative आपके है leave का मतलब होता है, निकलना, रवाना होना और ये second form में left तो क्या अरत हुआ, one day एक दिन the loin left early, जो शेर था वो जल्दी चला गया in search of food खाने की तलाश में in the afternoon, in the afternoon मतलब की दो पहर में when he returned back, जब वे वापस लोटा या वापस आया the loinis asked him about food, जो loinis थी जो शेर नी थी, उसने उससे खाने के बारे में पूछा the loin said, शेर ने कहा, sorry मतलब की दुख है today I could not get any prey और दोस्तों, prey का मतलब हो था, शिकार ये एक ना होने तो उसने क्या जवाब दिया की, sorry मतलब मुझे दुख है today I could not get any prey, मतलब मुझे आज भी, आज कोई भी शिकार नहीं मिल पाया चलिए, आगे देखिए hearing this, ऐसा मतलब ये सुनकर the loin is said, जो loin is थी शेर ने तो उसने कहा our children are very hungry, उसने क्या कहा कि हमारे जो बच्चे हैं वो बहुत भूके हैं please bring some food for them, किरपिया उनके लिए कुछ खाना लाइए, चलिए, आगे देखिए the loin again went in search of food और दोस्तों ये go की second form में went, ये इसका मतलब जाना the loin again went in search of food, जो शेर था वो दुबारा, खाने की तलाश में चला गया on the forest path, मतलब की जंगल के रास्ते पर, path मतलब रास्ता या फिर mark मतलब की जंगल के mark पर, he spotted a baby jackal jackal मतलब CR या गीदर को भी jackal कहा जाता है, और spot का मतलब होता देखना उसने एक CR के बच्चे को देखा, the loin grabbed it, जो loin था, उसने उसको जपट लिया and returned to his home, और वो अपने एक भार lot आया giving the baby, giving the baby jackal to the loinis, he said, क्या रत हुआ कि giving the baby jackal to the loinis, he said, मतलब शेरनी को CR का बच्चा देते हुए, वो बोला, उसने कहा kill this baby jackal, मतलब इस CR के बच्चे को मार दो and feed our baby, और feed मतलब खिलाना and feed our babies और हमारे बच्चों को खिला दो, the loinis saw the innocent baby jackal, और दोस्तों ये भी past indefinite का affirmative बाक्य है, c मतलब देखना और saw मतलब देखा, the loinis saw the innocent baby jackal, जो loinis थी, शेरनी थी, उसने उस innocent मतलब निर्दोश या फिर मासूम, मासूम सियार के बच्चे को देखा, she she did not like the idea of killing the baby, और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है, ये past indefinite का negative वाक्य है, जब हम past indefinite में negative वाक्य बनाते हैं, तो हाँ, subject के बाद did not का प्रियोग किया जाता है, उसके बाद वर्फ की killing the baby, मतलब उसे बच्चे को मारने का जो ये idea था, विचार था, वो उसे अच्छा नहीं लगा, she said to the loin, उसने share से कहा, I can't kill this baby, मैं इस बच्चे को नहीं मार सकती, it is as small as our own kids, मतलब ये उतना छोटा है जितने हमारे अपने खुद के बच्चे, I will bring it up with my kids, और दोस्तों आप इस वर्ट को नोट कर सकते हैं, bring up का मतलब होता है, किसी को पालना, पोसना, उसे bring up कहा जाता है, तो उसने क्या जबाब दिया, I will bring it up with my kids, मतलब मैं इसे अपने बच्चों के साथ पालूंगी, चलिए, आगे देखिए, दा लॉइन अग्रीड, अग्री का मतलब होता है, सहमत हो जाना, किसी बात से, सेकिंड फो में अग्रीड, दा लॉइन अग्रीड, जो शेर था, वो सहमत हो गया, अब यह जो जैकल था, सियार था, उसने शेर के परिवार के साथ रहना शिरू कर दिया, he learnt to hunt animals from the loyness, क्या अग्रत हो, दोस्तों learn का मतलब होता है, सीखना, याद करना, पड़ना, और यहां इसका मतलब है सीखना, और second form, learned, he learned to hunt, और hunt मतलब शिकार करना, मतलब उसने शिकार करना सीख लिया, animals, जैनवरों का, पश्वों का उसने शिकार करना सीख लिया किस से सीखा from the loynes मतलब शेरनी से उसने जानवरों का सिकार करना सीख लिया the children grew older as the days passed और दोस्तों ये grow की second form ए grew grow मतलब होता है बढ़ना second form ए grew the children grew older जो बच्चे थे वो बड़े हो गए as the days passed जैसे जैसे दिन गुजरे जो बच्चे थे वो बड़े हो गए soon जल्दी ही the day came मतलब वो दिन आया when the three animals killed a deer मतलब जल्दी ही वो दिन आया कि जब जो तीन पशू थे जानवर थे killed a deer उस उन्होंने एक deer को मतलब एक हिरन को मार दिया और दोस्तों यहँआपर आप समजी गए हूए two animals के बारे में जो बात हो रही है और दो कि शेर्नी के बच्चे है cords जो बड़े हो गए और तीसरा वो CR है तो यहाँआ पर इन необход बात हो रही है आगे देखिए उन तीनों को वो खाने दिया जो उन्होंने पकड़ा था चलि आगे देखिए वन डे एक दिन दा लॉइनेस एंड थ्री यंग वन्स वर रोमिंग इन दा फोरेस्ट क्या रता हुआ कि वन डे में दा एक दिन दा लॉइनेस एंड थ्री यंग वन्स मतलब शेर नहीं और जो तीन चोटे जो बच्चे थे जो छोटे थे वर रोमिंग वो घूम रहे थे in the forest जंगल में घूम रहे थे in search of food खाने की तलाश में और दोस्तो रोम मतलब घूमना तो आप इसे नोट कर सकते हैं सून जल्दी ही they came across a mad elephant और दोस्तो यहां दे का प्रियोक किया गया दे का मतलब होता है वे या फिर वे लोग जब सब्जेक्ट में एक से ज़्यादा व्यक्ति शामिल होते हैं तो दे का प्रियोक किया जाता है और दे जो है वो एक plural noun है तो इसका क्या रत हुआ सून जल्दी ही they came across a mad elephant जल्दी ही उनका एक पागल हाती से सामना हुआ और जो लॉइनेस ती जो शेरनी थी और जो उसके दो बच्चे थे चिल्डन वर ब्रेव वो बहादूर थे दे डेर्ड टू फेस दा बिग एलिफेंट और डेर्ड का मतलब होता है साहस दिखाना हिम्मत दिखाना उस बड़े हाती का सामना करने का उन्होंने साहस दिखाया चली आगे देखिए लेकिन जो जैकल था स्यार था वो डरा हुआ था भेवी था टू डील विद अलिफेंट मतलब उस हाती के साथ डील करने में हाती के साथ लड़ाई जगला करने में वो बहुत ज़्यादा घबराय हुआ था और दोस्तो फ्ली फ्ली का मतलब था भाग जाना और ये भी हमारा पास्ट का अफर्मेटी बाके है ये फ्लेट अवे फ्लेट अवे वहां से भाग गया दा एलिफेंट कुड नॉट डील विद था थ्री बीस्ट फॉर लॉंग और जो एलिफेंट था जो हाती था वो इन त जगा से भाग खड़ा हुआ चलिए आगे देखिए और दोस्तों यहां पर मैं कहाने के बीच में आपके को एक चोटी सी बात भी बताना चाहूँगा कि आज मैंने कम्यूनिटी पोस्ट में एक क्वेश्चन को पोस्ट किया था जैसा आम तोर पर मैं रोज करता हूँ तो करेक्ट आंसर है वो है I have known him since childhood तो दोस्तों मैंने कई कॉमेंट्स देखे जहां पर शायद कोई confusion थी या कई लोगों को ऐसा लगा कि वो आंसर गलत है तो यहां इस चीज़ को में बिलकूँ clarify करना चाहता हूँ कि answer जो है वो यही इसका answer है I have known him इसका reason यह है कि यह जो हम शायद कई लोगों को यह लगा होगा कि यह जो वाक्य है वो present indefinite का है क्योंकि present indefinite में जब हम वाक्य बनाते हैं तो आम तोर पर जो present indefinite की के वाक्यों की टेल पर उसके अंत में भी ताहे ती है जैसे शब्द आते हैं जैसे मैं खेलता हूँ मैं जाता हूँ तो शायद आ उनको इस बारे में बता देता हूँ कि जब हम कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जहां पर हम ये दिखाते हैं कि कोई भी काम किसी particular time frame को दिखाते हैं ये दिखाते हैं कि ये जो काम है वो मतलब इतने time से होता है तो इस तरह के जो वाक्य है उसको present perfect माना जाता है तो आप इसका answer देंगे I know him लेकिन जो हमारा वाक्य है वो है मैं उसे बच्पन से जानता हूँ तो यदि आप वाक्य पर धिहान देंगे तो इसके अंदर ये पता चल रहा है कि मैं उसे जानता हूँ और उसके अलावस में ये भी information है कि मैं उसे बच्पन से जानता हूँ तो रूल के accordingly present perfect का रूल ये है कि अगर हम कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जहां पर ये शो हो कि वो किरिया पूरी हो चुकी है और किरिया पूरी होने का हमें कैसे पता लग रहा है क्योंकि उसके अंदर एक time frame है तो उसको present perfect माना जाता है और जब हम present perfect उसको मानेंगे और जब वो present perfect का वाक्य होगा तो वहां पर हमें has या have का प्रियोग करना होगा helping work को रूप में और 7 work की third form लगानी होगी तो दोस्तों आप इस चीज को note करें या फिर चाहें तो आप इसके structures को खुद भी एक बार देख सकते हैं कि जब हम कोई भी ऐसा वाक्य बनाएंगे कि जिसमें ताहे ती है लेकिन उसमें एक समय भी दिया हो तब कि इतने समय से वो चीज हो चुकी है तब उस वाक्य को present perfect माना जाता है तो जो हमारा वाक्य था कि मैं उसे सबसे पहले तो यही चीज आप समझ सकते हैं ताकि आपकी confusion दूर हो जाए कि यह जो वाक्य है मैं उसे बच्पन से जानता हूँ यह present perfect का वाक्य है और जब यह present perfect का वाक्य है तब आपको यहाँ पर हैजएफ का प्रियोग करना होगा और साथ में वर्फ की third form लगानी होगी और यदि वहाँ पर एक निश्चे time frame दिया होगा तो वहाँ पर हमें scenes का प्रियोग करना होगा तो इसका जो correct answer है वो है I have known him since childhood तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी confusion दूर ही होगी आप लोग समझ गए होगे और कई बार जैसे मैं community post में questions देता हूँ तो दोस्तों वहाँ पर सिर्फ एक line का question होता है और साथ में 4 answer होता है तो वहाँ पर इतना समय या फिर इतना space नहीं होता कि मैं उसको clarify कर पाऊँ या फिर इतना भी नहीं होता कि मैं comment के माध्यम से ही आपको उस चीज का reply करके समझा दूँ क्योंकि कई सारी चीजे ऐसी होती है जो हम कुछ lineों में express नहीं कर पाते हैं लाइनों में उनको और उसके लिए हमें थोड़ा सा समय की ही जरूरत होती है और हमें बताना पड़ता है तो मैंने सोचा कि मैं आपको आज वीडियो के दौरान बता दूँगा तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि ये बात आपको अच्छे से समझा आई या नहीं या फिर अगर आप और भी इसमें ज्यादा क्लारिटी चाहते हैं और भी ज्यादा चाहते हैं कि इसको डिसकस किया जाए तो मैं इसके प्रिजेंट परफेक्ट के ऊपर में एक सेपर एक चैप्टर जो है उसको हम कवर कर लेंगे प्रिजेंट परफेक्ट के ऊपर में एक वीडियो बना दूँगा तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हैं चलिए अब हम कहानी को continue करते है और दोस्तों नोटिस का मतलब होता है अवलोकन करना की चीज़ पर दियान आप बोष और एक जाड़ी के पीछे उसे वो मिला मतलब जाड़ी के पीचे उसे वो मिला बोरी तरह ने आप रहा था तो कब उस मेंट जावक थे उसे वहँ पहूंच गय और उन्हों ने जैकल को स्यार को चल अगे देखिए अब देलॉएनिस आंडर्। अंडर्टूड दा फिलिंग्स। और यह भी हमारा पास्ट का अफरमेटिव वाकिय है लॉएनिस अंडर्टूड अन्डर्टूड और यह अंडर्ट गी सेकिंड फॉम हैं अंडर्टूड जिसका अर्थ होता, समझना दाल्रॉएनिस understood the feelings of the jackal क्या अर्थ हुआ और ये भी हमारा past का affirmative वाकिय है the loyness understood और ये understand की second form है understood जिसका अर्थ होता समझना the loyness understood the feelings of the jackal जो शेरनी थी वो सियार की भावनाओं को feelings को मतलब भावनाओं को उसके समझ गई she said to him उसने उससे कहा I think मतलब मुझे लगता है that ki you should better leave us now उसने और दोस्तों should का प्रियोग वाकियों में सला को दर्शानी के लिए किया जाता है तो उसने क्या कहा कि मुझे लगता है कि आपको you should better leave us now कि अब मतलब ये अच्छा होगा कि आप हमें छोड़ दे you got scared of the elephant मतलब की आप elephant से मतलब हाती से घबरा गए डर गए whereas जब की my cubs fought him bravely जब की जो मेरे बच्चे हैं उन्होंने बहादुर से बहादुरी से उससे लड़ाई की don't forget that you are a jackal मतलब इस बात को मत भूलना की आप एक सियार हो not a loin एक शेर नहीं now up I want you to fend for yourself और मैं चाहती हूँ कि आप अपनी देखबाल खुद करूँ आगे देखिए saying this ऐसा कहते हुए the loinis left with her two cups जो शेर नहीं थी वो अपने दोनों शावगों के साथ चली गई चले दोस्तों कहानी का जो moral है वो भी एक बार देख लेते हैं क्या moral है the basic nature of a being never changes क्यारत हुआ दोस्तों nature का मदद है स्वाभाव जो एक किसी का भी जो एक basic nature होता है जो एक उसका एक प्राकरतिक स्वाभाव होता है वो कभी भी नहीं बदलता है तो दोस्तों यह आज की एक छोटी सी कहानी थी और मैं उम्मिद करता हूँ कहानी अच्छी लगी होगी आपको और यदि अच्छी लगी हो तो आपसे request है आप वीडियो को जरूर लाइक करें शेयर करें चैनल को भी subscribe करें और सुझा वो तो comment के मादधें से जरूर बताएं सुनने के लिए thank you so much have a nice day and bye